हेलो फ्रेंड्स, हेल्थ टॉप लेवल टिप्स में आपका स्वागत है आज हम इस वीडियो के मात्यम से आपको बताएंगे सिंगाडे के हल्वे के फाइदों के बारे में सिंगाडे में प्रोटीन, कार्बो हाइडरेट, फासफोरस, मिनरल्स, राइबो फ्लेबिन, विटामिन बी, विटामिन सी, आयरन, कैलसियम, मैंगनेशियम जैसे तत्व प्रयात भात्रा में बिलते है, बुजर्गों का गर्भबती महिलाव के लिए ये कापी गुणगारी है, इसकी फसल सर्दियों में होती है, इसका फून रूप से उत्पादन, पानी में होता है, तो आईए विस्तार से जानते है, सिंगाडे के हल्वे के सेवन से होने वाले फाइदों के बारे में अस्तमा के मरीज सिंगाडे का हल्वा यदि नियमित रूप से सेवन करते है, तो उन्हें साथ समद्धी समश्चाओं से आरा मिलता है, सिंगाडे में आयोडिन पाया जाता है, जो गले समद्धी रोगों से हमारी लक्षा करता है, सिंगाडे में युकर फेशाबाना जैसी बिमारियों में भी सायक है, जिन लोगों की नाक से खून आता है, उन्हें सिंगाडे का हल्वा खाना चाहिए, सिंगाड़ा बवाशीर जैसी मुश्कल समश्चाओं से भी निचात दिलाने में कारगर साबित होता है, सिंगाडे के हल्वे से केलस से पीरियर्स की समश्चा भी ठीक होती है, सिंगाडे का सेवन रख्त समंधी समश्चाओं को भी ठीक करता है, सिंगाडे के सेवन से अर्दे की बिमारियों को भी ठाला जा सकता है, इसके साथ सिंगाडे के सेवन से सुगर को भी नियंत्रित किया जा सकता है, तो आईए आपको सावदानियों का ज्यान रखना चाहिए यह दि आपको कब्ज की समझ्चा है या फिर इस इस्तति में आप सिंगाडा या फिर सिंगाडे का हलवा ना खाए तो फ्रेंड्स ये थे सिंगाडे के हल्वे के सेवन से होने वाले लाब ऐसे ही हेल्थ से रिलेक्टेड इंपर्मेशन पाने के लिए हमारे चैनल हेल्थ टॉप लिवड टिप्स को सब्सक्राइब करें थैंक्स